अगर आप अपनी कार का इस्तेमाल कैब सर्विस के लिए कर रहे हैं तो इससे आपका इंश्योरेंस का क्लेम रिजेक्ट हो सकता है। मतलब आप अपने प्राइवेट कार के लिए इंश्योरेंस खरीदा है और उस कार का इस्तेमाल अगर कैब के तौर पर हो रहा है, कोई एक्सीडेंट अगर हो जाता है और आप इंश्योरेंस क्लेम करते हैं तो आपका क्लेम रिजेक्ट हो जाएगा। Acko General Insurance ने ऐसा कहा है और इसलिए आपके पास अगर कोई कैब है तो उसके लिए अलग से इंश्योरेंस वैलिड होगा। इसके लिए आपको टैक्सी इंश्योरेंस खरीदना होगा जो कि एक कमर्शियल व्हीकल इंश्योरेंस पॉलिसी है। सर, क्लेम डिनाइल की वजह क्या हो सकती है सर?
एक नए तरीके का मामला उभर कर सामने आया है। बहुत सारे लोगों ने प्राइवेट नंबर की कैब्स ले, की कारें ले रखी हैं जो कैब्स में चलाई जा रही हैं। आमतौर पर ये वैध नहीं है क्योंकि अगर आप निजी इस्तेमाल के लिए कार लेते हैं तो उसे टैक्सी में या कैब सर्विस में चलाए जाने की इजाजत नहीं है। पर एक तरीके का पेशा और कारोबार भी है ये कि लोग कार खरीदते हैं और उसको किराए पर चलाते हैं। ऐसी कारों के लिए बीमा कंपनियाँ सतर्क हो गई हैं और उनका मानना है कि अगर ये कैब के लाइसेंस वाली कार नहीं है और उससे एक्सीडेंट होता है तो उन्हें इसका भुगतान नहीं मिलेगा, क्योंकि इसके जरिए वो आ, जो कंपनी है या जो जो पर्सन चला रहा है वो दरअसल कर तो कॉमर्शियल सर्विस रहा है, पर उसने कार को अपने निजी उपयोग के लिए खरीद रखा है। ऐसी स्थिति में यदि किसी को कैब सर्विस चलानी है तो उसे फिर कैब नंबर के तौर पर अपने को रजिस्टर कराना पड़ेगा। और अगर बीमा कंपनियों के पास फ्रॉडलेंट या गलत क्लेम आता है तो कंपनियाँ इस मामले में क्लेम को तुरंत रिजेक्ट कर देंगी। तो ये उन लोगों के लिए खास महत्वपूर्ण खबर है जिनके पास जो कैब के सर्विस में या कैब के कारोबार में है और प्राइवेट नंबर की कैब चला रहे हैं। कई सारी एजेंसियाँ भी आपको दिखाई देंगी बड़े शहरों में, ट्रैवल एजेंसियाँ भी इस तरीके की कैब्स का इस्तेमाल करती हैं लोगों को पिकअप करने में, ड्रॉप करने में, जिनमें जिनमें कैब के नंबर या कैब की लाइसेंस प्लेट नहीं होती, बल्कि वो किसी निजी वाहन की लाइसेंस प्लेट होती है।
चलो, तो बड़ी संख्या में ऐसे मामले हैं जहां पर लोग अपनी निजी गाड़ी को किसी भी कारणवश जो है वो टैक्सी के रूप में चलाने लगते हैं, कैब के रूप में चलाने लगते हैं। तो अगर आप भी उनमें से हैं तो सतर्क हो जाइए, कहीं कुछ दुर्घटना हुई तो आपका इंश्योरेंस क्लेम रद्द हो सकता है। आरबीआई ने सरकारी प्रतिभूति बाजार में खुदरा निवेशकों की भागीदारी बढ़ाने के लिए एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। मोबाइल ऐप के जरिए खुदरा निवेशक अब अपने स्मार्टफोन की मदद से सरकारी प्रतिभूतियों की खरीद बिक्री कर सकते हैं। साथ ही आरबीआई ने ऑनलाइन आवेदन करने के लिए प्रवाह पोर्टल भी शुरू किया है। प्रवाह पोर्टल पर कोई भी व्यक्ति या संस्था विभिन्न नियामकीय मंजूरियों के लिए सरल तरीके से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आरबीआई के इन प्रयासों का उद्देश्य वित्तीय प्रणाली में आम लोगों की भागीदारी बढ़ाना है और विभिन्न नियामकीय मंजूरियों के लिए आवेदन प्रक्रिया को सरल बनाना है। आ, सर, निवेशकों को आखिर में सरकारी प्रतिभूतियों में क्यों निवेश करना चाहिए और ये आरबीआई की नई पहल को कैसे देख रहे हैं आप?
देख विपुल देखिए, अगर आप फिक्स्ड इनकम इन्वेस्टर हैं तो सरकार की सिक्योरिटीज से ज्यादा सुरक्षित तो निवेश कोई नहीं होता, क्योंकि उसके पीछे सॉवरेन गारंटी होती है। और इस समय बाजार में जब ब्याज दरें ऊंची हैं और सरकार सबसे बड़ी कर्जदार है तो सबसे महंगा कर्ज लेती है। सरकार अगर बैंकों से कर्ज ले रही है, जहां आपकी बचत परोक्ष रूप से बैंकों के जरिए सरकार के, के कर्ज में जा रही है, तो अब आरबीआई की इस नई व्यवस्था के जरिए आप भी सरकार के बॉन्ड्स में सीधे निवेश कर सकते हैं, दो साल के, पाँच साल के, दस साल के बॉन्ड्स में। तो इससे एक किस्म से जी सेक का, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का जो रिटेल मार्केट तैयार करने की बात थी, उसमें सुविधा और सहायता मिलेगी। हालांकि बाजार पहले से भी खुला हुआ है, जीसेक में प्राइवेट लोगों में इन्वेस्टमेंट या रिटेल इन्वेस्टमेंट की इजाजत है, लेकिन अब इसे और ज्यादा स्ट्रक्चर्ड बनाया जा रहा है। ये जो प्रवाह पोर्टल आरबीआई ने लॉन्च किया है, इसके जरिए आप अपनी एप्लीकेशन डाल भेज सकते हैं, आपको बॉन्ड या सरकार के ट्रेजरी बिल अलॉट हुए हैं कि नहीं हुए हैं, इनकी जानकारी कर सकते हैं, और कोई मुद्दा या कोई समस्या है तो उस पर आरबीआई से अपने सवाल का जवाब भी ले सकते हैं। तो इस तरह से अब गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का बाजार भी, भी ऑनलाइन किसी भी म्यूचुअल फंड प्रोडक्ट की तरह या स्टॉक की तरह लोगों को उपलब्ध होगा निवेश के लिए।
जी।